नमशकार मैं हूँ प्रितीक और आप देख रहे हैं जनताशो एक दिसंबर से देश के सभी नेशनल हाइवेज के टोल प्लाजा पर फास्टेग अनिवारे हो गया है अगर आपको अपनी गाड़ी टोल प्लाजा पर बिना रुके निकाल ली है तो उसके लिए फास्टेग लगवाना जरूरी है अब आप सोच रहे होंगे कि FastTag है क्या तो FastTag एक Radio Frequency Identification Technology पर अधारित है यह है गाड़ी की Windscreen पर लगाया जाएगा जब भी आपकी गाड़ी टोल प्लाजा से गुजरेगी तो वहां के लगे डिवाइस आपके FastTag को डिटेक्ट कर लेगा और आपका टोल कट जाएगा और आपकी FastTag अकाउंट की सारी जानकारी आपकी रिजिस्टर मोबाइल नमबर पर आपको मिल जाएगी अब आप सोच रहे होंगे कि इसे खरीदे कैसे तो इसे खरीदना बहुत ही असान है इसे आप ओनलाइन और ओफलाइन दोनों मोड से खरीद सकते हैं अगर आपको ओफलाइन मोड से खरीदना है तो यह किसी भी टोल प्लाजा पर आप आवेधन कर सकते हैं इसके लावा आपको कुछ documents की भी जरूरत होगी जैसे registration certificate यानि RC, driver की passport, size photo और एक ID proof जैसे pen card, water ID card या फिर आधार card और अगर आपको online खरीदना है तो आपका अगर PTM number है या फिर PTM account है तो आप उसे वहाँ से भी खरीद सकते हैं online खरीदने के लिए आपको जाना होगा www.fastag.org website पर अब आप सोच रहे होंगे कि fastag के फाइदे क्या हैं तो इसके फाइदे अनेक हैं दोस्तों सबसे पहले तो हम आपको यह बता दें कि अगर कोई भी non fastag वाली गाड़ी अगर fastag लेन में चली गई तो उसको भरना होगा दोगुना जुर्माना इसके अलावा आपको जब भी टोल प्लाजा पर आप जाएंगे आपको किसी परची की ज़रूत नहीं होगी तो इससे हमारा पेपर भी सेफ होगा और फ्यूल और टाइम की बचत्नों होगी ही होगी तो अगर एक दिसम्बर से पहले आपने fastag नहीं लगवाया तो आपको टोल प्लाजा पर कैश लेन की लंबी लंबी लाइनों पर लगना पड़ेगा और आपके समय की बरबादी होगी तो इसलिए जल से जल पास टेग लगवाएं और सरकार को सहयोग दे आज की वीडियो एंबस इतना ही अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो अब हमारे पेज को लाइक करें और अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें